हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं किस तरह से हम डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं YouTube App को अपने Windows 10 ऑपरेटिंग सिस्टम में। बहुत ही सिंपल तरीका होने वाला है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम जाएंगे गूगल क्रोम में और यहाँ पे YouTube ओपन कर लेंगे। YouTube, YouTube के साइट को ओपन कर लेंगे। उसके बाद क्या करेंगे हम, हम जाएंगे यहाँ पे देखिए टॉप में थ्री डॉट्स दिखाई देंगे, तो इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे हमें मिलेगा मोर टूल्स, मोर टूल्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमें ऑप्शन मिलेगा create a shortcut, create a shortcut के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमें एक ऑप्शन मिलेगा ओपन एज अ विंडो, उसको हमें चेक करना है, इसे सेलेक्ट करना है। तो उसके बाद क्रिएट करना है, क्रिएट के ऊपर क्लिक करना है तो ये ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे हमें इसे क्लोज करना है और हमें जाना है डेस्कटॉप के ऊपर। तो डेस्कटॉप के ऊपर हमें एक ऐप मिल जाएगा YouTube. जैसे हम स्टार्ट में जाएंगे तो देखिए स्टार्ट में भी हमें मिल चुका है YouTube. आप यहाँ से भी क्लिक कर सकते हैं इसको और YouTube को जा सकते हैं, इसके ऊपर भी डबल क्लिक करके आप YouTube को चले जाएंगे। तो ये नए ऐप में ओपन हो चुका है। तो अगर आप इसे डिलीट करना चाहते हैं वो भी बहुत सिंपल है। तो इसे मैं क्लोज कर लेता हूँ, तो मैं इसे फिर से ओपन कर लेता हूँ। तो उसके बाद यहाँ पे देखिए आपको फिर से एक बार थ्री डॉट्स दिखाई देंगे, उसके ऊपर क्लिक कर दीजिए और उसके बाद अनइंस्टॉल YouTube का ऑप्शन मिलेगा, देखिए उसके ऊपर क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पे रिमूव YouTube आ चुका है। आप, आप इसे चेक मत कीजिए, also clear data from Chrome, okay. अगर आप इसे क्लिक करेंगे तो क्रोम से भी इसका डेटा, पासवर्ड वगैरह सब कुछ डिलीट हो जाएंगे या फिर रिमूव हो जाएंगे। तो हम ये नहीं चाहते, तो सिर्फ मैं यहाँ पे रिमूव कर दूंगा। तो उसके बाद यहाँ पे देखिए डेस्कटॉप से ये ऐप हट चुका है, वैसे स्टार्ट से भी ये ऐप हट चुका है। तो दोस्तों ये सिंपल तरीका था अपने Windows 10 ऑपरेटिंग सिस्टम में YouTube App को डाउनलोड और इंस्टॉल करने का, वो भी बहुत ही सिंपल तरीके से। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए सभी का धन्यवाद। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना तो कतई मत भूलिए। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।